हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम मिनी है और कुपित मिनी में आपका स्वागत है आप सभी को नवरात्री की धे सारी शुप कामनाएं अश्मी औ नोमी आने वाली है तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ अश्मी नोमी में जो हल्वा छोले और पूड़ी बनाये जाते हैं उसकी रे तेबल स्पून जितना मैंने ऐल डाला है आप इसकी जगा देसी गी का भी उस कर सकते हैं अब इसमें हाफ टेबल स्पून जितना जीरा डालेंगे और जीरे को हलका हम भुन लेंगे जीरा हमारा भुन चुका है मैंने तीन मीडियम साइज के टमाटर और दो हरी मिट डाल कर उसका पेस्ट बना लिया था अब इसे डाल कर हमने तब तक बुनना है जब तक हमारे टमाटर और रिलीस नहीं कर देते साथी साथ के यहां में हाफ टेबल स्पून जितना सॉल्ट डाल दे हूँ अगर हमें हाफ टेबल स्पून जितना यहां में रोस्टे जीरे का पाउडर डाल दे हूँ साथी साथ के यहां में हाफ टेबल स्पून जितना सुखा धनिया का पाउडर डाल दे हूँ और तीखा करने के लिए यहां मैं half टेबल स्पून जितनी रेट चिली पाउडर का यूज़ कर रही हूँ अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ टू टेबल स्पून जितना पनीर डाल रहे हैं ग्रेट किया हुआ पनीर डालने से इसका फ्लेवर और ज्यादा बढ़ जाएगा अगर आपको पनीर का फ्लेवर नहीं पसंद हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं बड़ बच्चों को बच्चों को बच्चे तो बहुत पसंद करते हैं पनीर आती साथ यहां मैं कुछ पनीर के क्यूप्स को डाल रहे हूँ अब इसे डाल कर हमने दो मिनट के लिए प्रमाटर और मसाले के साथ पकाना है जिससे हमारे पनीर में इसका फ्लेवर अच्चे से आ जाए यहां मैंने हाफ कटोरी चने रात में ही भिगो दिये थे और इसे आधा चमर नमक के साथ बॉइल कर लिया था अब हम अपने काले चने को एड़ करेंगे इसमें इसे डाल कर आप अच्छे से मसाले और पनीर के साथ मिक्स कर लिजिए चने हमारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो चुके हैं अब गैस का फ्लेम आप स्लो कर दीजे और पाच मिनट इसे ढग कर पकने दीजे पाच मिनट हो चुके हैं चने हमारे पक चुके हैं अब हम इसमें हाफ टेबल स्कून जितना गरम मसाला डालेंगे यह ओप्शनल है साथी साथ यहां में फ्रेशी जॉप हरा धनिया डाल रही हूं धेर सारा हरा धनिया का फ्लेवर भूती अच्छा आता है अब इसे डाल कर आप एक बार मिक्स कर लेजिए अगर आप इस बार मेरे तरीके से चने बनाएंगे ना अगर बच्चे बार-बार मांगकर आपसे खाएंगे और अगर बच्चे खुश है तो माता रानी तो अपने आप ही खुश हो जाएंगी तो चलिए इस बार आप मेरे तरीके से जरूर चने बनाएगा और कमेंट कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज लाइक, शियर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए चने हमारे पक चुके हैं अब हम हलवा बना लेते हैं अब एक अलग पैन लेकर उसमें एक टेबल स्पून जितना यहां मैं देसीगी डाल रही हैं सबसे पहले हम ड्राइफ फ्रूर्ट्स को शेलो फ्राई करेंगे, यहां मैंने किश्मिश डाली हैं साथी साथ कुछ काजू के पीसिस डाले हैं और कुछ कटे हुए बदाम डाल दे हूँ, आपको और भी जो भी ड्राइफ फ्रूर्ट्स पसंदो आप उन्हें भी आइड कर सकते हैं साथी साथ स्लिट किये हुए यहां पे मैं सुखा नादे डाल दे हूँ एक मिनट के लिए इसे हमने स्लो फ्लेम पर पुनना है जब हम ड्राइफ फ्रूर्ट्स को बुनकर डालते हैं घी में तो इसका जो फ्लेवर है वो बहुती अच्छा आता है हलवे में और इसका क्रंचीनेस बना रहता है ड्राइफ फ्रूर्ट्स हमारे रोज सो चुके हैं अब आप इन्हें अलग निकाल लेजिए अब इसी पैन में हम थोड़ा सा घी ओर डालेंगे और साथी साथ यहां मैं हाफ कब जितनी सूजी ले रही हूँ जितना मैंने घी लिया है उतनी ही मैंने सूजी ली है अब इसे डाल कर हमने बुनना है घी का यूज आप अपनी टेस्ट एंड हेल्थ के अकॉर्डिंगली एड़ेस्ट कर सकते हैं अब हम सूजी को लाइट गोल्डन ब्राउन होने देंगे सूजी हमारी लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुकी है अब इस स्टेज पे यहां मैं वन टेबल स्पून जितना बेसन डाल रही हूँ बेसन डालने से हलवे का फ्लेवर और जादा बढ़ जाता है तो आप इसे जरूर एड़ खीजे अब इसे डाल कर हमने सूजी और बेसन को गोल्डन ब्राउन होने देना है सूजी हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है अब हम इसमें डेट कर टोरी जितना पानी डालेंगे इसमें डेट कर टोरी जितना पानी डाल रही हूँ इसे डाल कर आप अच्छे से पकने दे अब गैस का फ्लेम आप तेज कर दीजे एक उबाल आने तक हम इससे तेज आज़ पही पकाएंगे साथ यहां में एक किलाईची को फूट कर डाल रही हूँ इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है हलवे में बॉइल आ चुका है अब गैस का फ्लेम हम दीरे करके इसे ढखकर तब तक पकाएंगे जब तक कि पूरी तरह से पानी ड्राई नहीं हो जाता पानी हमारा ड्राई हो चुका है अब हम इसमें शुगर एड़ करेंगे या हाफ कप जितनी मैं शुगर ले रही हूँ अब इसे डाल कर हमने मिक्स करना है और साथी साथ हम उन ड्राई फ्रूर्ट को भी डाल देंगे जो हमने फ्राई किये है अब इन्हें डाल कर आप मिक्स कर लीजिए अच्छे से जब तक कि शुगर हमारी अच्छे से मैट नहीं हो जाती मेरे घर में हलवा हलका लाइट कलर का बनता है अगर आप थोड़ा सा डाक पसंद करते हों तो आप सुजी ओड जादा भून सकते हैं हलवा हमारा अच्छे से पक चुका है देखिए इस त्यारों तरफ इसके घी आ गया है इसका मतलब यह होता है कि हमारा हलवा जो है वो पूरी तरह से पक चुका है इसका फ्लेम आप आफ कर दीजे तो चलिए जटपट से हम पूरियां तल लेते हैं ओईल हमारा गरम हो चुका है अब हम इसमें एक के टर के अपनी पूरियां तलेंगे पूरी के आटे में मैंने क्या-क्या डाला है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको शेयर कर दूँगी इसी डंग से हम अपनी सभी पूरियों को तल लेंगे देखिए क्या बढ़िया बढ़िया पूरी फूली है न तो लीजिये रेडी है हमारी अश्मी नोमी की भोग प्रसाद की ठाली इस बार आप जरूर ट्राइ कीजेगा मेरी रेसिपी और अगर आपको और आपकी फैमिली और बच्चों को पसंद आती है तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करे